नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी शिक्षक बंधुओं को हर भाई बहन का स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं आपके अपने राष्ट्रहित में चैनल रॉकिंग इन्फॉर्मेशन पर, शिक्षा जगत का नंबर वन चैनल। चाहे बात करें आपके बाल विकास के महत्वपूर्ण थर्टी क्वेश्चन की बात करने वाले हैं, ये बारहवां पार्ट है। अभी तक हमने थ्री फिफ्टी क्वेश्चन आपके अटेंड कर लिए हैं। बाल विकास के 500 प्लस एमसीक्यू आपका कराने वाले हैं, ठीक है। हमारा टारगेट है 500 प्लस आपका एमसीक्यू करवाना, ठीक है। तो इसके पहले अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं, इसका पहला पहले वीडियो आपने नहीं देखा है तो प्ले लिस्ट आपको मिल जाएगा, यहाँ पे बेल आइकन पे आएगा, ठीक है। सभी तीस महत्वपूर्ण प्रश्न रहेंगे। हमारा टारगेट है बाल विकास में आपको तीस में तीस मार्क्स अटेंड करना। साथ ही साथ मैथ्स की क्लास भी चल रही है, इसके साथ साथ मैथ्स की पेडागॉजी हो गई और हिंदी शिक्षण शास्त्र के हो गए, संस्कृत शिक्षण शास्त्र के आपको संस्कृत ग्राम ग्रामर हो गया, हिंदी ग्रामर की आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए अभी तक हमने इन सभी क्वेश्चनों को डिस्कस कर लिया था। आज हमने पिछले वीडियो भी ये हम आपके लिए होमवर्क दिया था कि इसका बहुत सारे कमेंट भी आए कि सर इसका ये सही होगा, ये सही, पहला सही होगा, दूसरा होगा, तीसरा होगा, चौथा होगा। लेकिन वाकई में असलियत में बहुत सारे कमेंट्स आए थे, कुछ लोगों के सही भी थे, कुछ लोगों के नहीं थे। तो सर्वप्रथम वुडवर्थ ने निर्माण किया था, तो किसका निर्माण किया था? तो सर्वप्रथम वुडवर्थ ने किसना प्रश्नावली का निर्माण किया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, सभी महत्वपूर्ण फैक्ट रहेंगे, वीडियो अंत तक देखिए और एंजॉय करिए और प्रिपरेशन अपना हंड्रेड परसेंट कीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको फ्री शिक्षा के साथ साथ सरकारी नौकरी के लिए सफल कराया जाता है। क्वेश्चन है, प्रक्षेपी विधियाँ व्यक्तित्व का मापन करती हैं। जो आपकी प्रक्षेपी विधियाँ होती हैं वह क्या है? आपके जो व्यक्तित्व का मापन करती हैं। किस रूप में मापन करती हैं? प्रत्यक्ष रूप में, अप्रत्यक्ष रूप में, प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष रूप दोनों में से, या कभी प्रत्यक्ष या कभी अप्रत्यक्ष। जी दोस्तों, प्रक्षेपी विधियां व्यक्तित्व का जो मापन करती हैं वह आपको होती हैं अप्रत्यक्ष रूप से मापन करती हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, हर भाई बहन का स्वागत है, हर भाई बहन तैयारी करेंगे, हर भाई बहन शिक्षक बनेंगे, क्योंकि यहाँ पे मेहनत कर रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन देखेंगे, प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण में विषयी का आयु समूह है। जो प्रासंग प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण होता है उसमें जो विषय का आयु समूह क्या रखा गया है आपका, ठीक है। तीन से दस वर्ष, छः से दस वर्ष, ग्यारह से चौदह वर्ष, ठीक है। कौन सी इस पर आयु रखा गया है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ग्यारह से चौदह वर्ष तक रखा गया है प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टी ए टी व्यक्तित्व परीक्षण की कौन सी विधि का प्रकार है? जो देखिए व्यक्तित्व परीक्षण की एक विधि का नाम है टी ए टी, कौन सा प्रकार है? व्यक्तिनिष्ठ है आपका कि अप, अप्रक्षेपी है, अर्ध प्रक्षेपी है या आपका प्रक्षेपी है?
ठीक है, टी ए टी व्यक्ति परीक्षण की कौन सी विधि का प्रकार है? तो वह आपकी कौन सी विधि है? प्रक्षेपी विधि का प्रकार है। प्रक्षेपी विधि का प्रकार कौन सा है? टी ए टी किस विधि का प्रकार है? प्रक्षेपी विधि का। ध्यान दीजिएगा, ऐसा घुमा फिरा के भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए मोस्ट क्वेश्चन है, ये ध्यान दीजिएगा। महिलाओं व पुरुषों के चित्र वाले कार्ड किस परीक्षण में है? देखिए बहुत अच्छा प्रश्न है, जिसमें महिलाएं और पुरुषों के चित्र वाले कार्ड दिए गए हों तो वह कौन से परीक्षण में आता है? आई बी टी में आता है, सी ए टी में आता है, एफ ए डब्ल्यू टी में आता है या टी ए टी में आता है। देखिए हाई लेवल के क्वेश्चन है, ठीक है, मोस्ट important quetion है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? टी ए टी में आता है, ठीक है। महिलाओं और पुरुष में जिस कार्ड में चित्र का वर्णन होता है, परीक्षण किया जाता है, वो टी ए टी में आता है, ठीक है। तो I hope देखिए तीस क्वेश्चन टोटल हम लेके आते हैं प्रत्येक सेट में। इसमें से कितना स्कोर कर पा रहे हैं आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में अपना अपना स्कोर जरूर करें। इससे क्या होता है, आपका कॉन्फिडेंस हाई लेवल होता है, हमें मालूम चल पाता है कि आप में वाकई में कितना अच्छा कनेक्टेड है हमसे, कितना अच्छा स्टडी कर रहे हैं, ठीक है, ताकि हम लोगों का यहाँ पर वन ट्वेंटी प्लस स्कोर का टारगेट क्लियर कर सकें। क्वेश्चन है, रोरसा का प्रक्षेपी परीक्षण किसके मापन हेतु अभिकल्पित है? जो रोरसा होता है उसका जो प्रक्षेपी परीक्षण है किसके मापन हेतु अभी अधि अभिकल्पित होता है, ठीक है। अचेतन प्रयोजन, स्वप्न, सचेत अभिलाषा, ये आपके उपर्युक्त सभी तीनों। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अचेतन प्रयोजन द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे दिया गया कि व्यक्तित्व मापन की विधियों के संदर्भ में सुमेलित करना है। व्यक्ति के मापन के संदर्भ में दिया गया है, ठीक है, व्यक्तित्व को जो मापन होता है उनकी विधियों के संदर्भ में दिया गया है, ठीक है। इनको आपको क्या करना, सुमेलित करना है, ठीक है। तो चलिए आइए सुमेलित कर लेते हैं। फिर फिर नीचे आपका देखिए कूट भाषा भी दिया गया है कि कौन कौन सा आपका सही होगा, कौन सा नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए, ठीक है, कौन कौन सा आपका दिया गया है, ये आपको ध्यान करना है, ठीक है। आपने देखिए चार ऑप्शन दिए रहते हैं कूट भाषा में। देखिए इस टाइप के एक दो क्वेश्चन जरूर एग्जाम में आते हैं, तो इनका भी प्रिपरेशन करना बहुत जरूरी हो जाता है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे पढ़ते हैं हम लोग हम लोग ठीक है। आप लोग वीडियो पॉज कर कर भी आप पढ़ सकते हैं। देखिए यहाँ पे दिया गया उन्नीस सौ पैंतीस दिया गया है, तो यह किसका हो गया? मुरे का हो जाएगा। अठारह सौ उन्यासी जो दिया गया है वह किसका हो गया? गाल्टन का होगा। उन्नीस सौ अड़तालीस जो दिया गया है वह होगा किसका? ये होगा पांचवा, बैलाक का होगा, ठीक है। पहला मुरे, दूसरा गाल्टन, तीसरा बैलाक हो गया, और जो सन उन्नीस सौ इक्कीस दिया है वह आपको हो जाएगा रोरसा का, ठीक है। तो I hope समझ गए होंगे। मुरे हो जाएगा सन उन्नीस सौ पैंतीस में, और आपका अठारह सौ उन्यासी में डाल्टन हो जाएगा, उन्नीस सौ अड़तालीस में ब्लॉक हो जाएगा, और रोसा हो जाएगा सन उन्नीस सौ इक्यासी में। क्या दिया गया? व्यक्तित्व मापन की विधियाँ, यानी कि व्यक्तित्व मापन की विधियाँ जो कब दिया था? तो 1935 में मुरे ने दिया था, अठारह सौ उन्यासी में गाल्टन ने दिया, 1948 में आपका किसने दिया था? बैलाक ने दिया था, ठीक है, और 1921 में किसने दिया? रोरसा ने दिया था, ठीक है। तो आपका कौन सा सेकंड ऑप्शन जो कूट भाषा सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट रहेंगे, तो एक बार जय हिंद वंदे मातरम बोल दीजिएगा। चलिए क्वेश्चन है, प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी में अनेक असफलताओं के कारण अभ्यर्थी में अधिक संभावना है दबाव की, दिवास्वप्न की, दुश्चिंतता की या भग्नाशा की। देखिए प्रतियोगी परीक्षा में जैसे आप लोग करते हैं, हम भी करते हैं, तो उनके लिए अनेक असफलताओं का कारण क्या होता है, हम सफल क्यों नहीं हो पाते हैं, ठीक है। अभ्यर्थी की अधिक संभावना क्या रहती है, किस किस वजह से नहीं, दबाव के कारण नहीं हो पाता, या दुस्वप्न के कारण, या दुश्चिंतता के कारण, या भग्नाशा के कारण, किस कारण वह विद्यार्थी असफलता का कारण क्या है, असफलता का कारण क्या है, यह बताना है। तो इसका राइट आंसर है भग्नाशा, ठीक है। एग्जाम से भागते हैं हम लोग, ठीक है, फेस नहीं करते हैं, तो फेस करना है। अब यहाँ पे आपको असंगत छांटना है, तनाव, दबाव, दमन, कुंठा। देखिए आपके तीन सेम रहेंगे, एक आपका कहीं अलग शब्द लिखा होगा, ठीक है। तो देखिए इसमें से कौन सा अलग आपको दिख रहा है। देखिए तनाव हो गया, दबाव हो गया, कुंठा हो गया, ये सब एक आपको लिख रहे हैं, लेकिन दमन जो है आपका एक अलग डिफरेंट आपको दिखेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला प्रश्न है आपका, निम्न में से कौन सी तकनीकी प्रक्षेपण तकनीकी नहीं है? भैया बहुत अच्छा देख कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है ये कि कौन सी तकनीकी, कौन सी आपकी ऐसी कौन सी तकनीक है जिसमें प्रक्षेपण तकनीक ना हो, ठीक है। निगेटिव क्वेश्चन आ गया, तो कौन सी तकनीक प्रक्षेपण तकनीक नहीं है, यानी एक ऑप्शन आपका प्रक्षेपण तकनीक नहीं होगा, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन है? देखिए व्यक्तित्व जो व्यक्तिगत अध्ययन जो होता है वह प्रक्षेपण तकनीक में नहीं आता है, बाकी खेल तकनीक प्रक्षेपण में आएगा, शब्द साहचर्य परीक्षण प्रक्षेपण में ही आएगा, और चित्र साहचर्य आपके तकनीकी परीक्षण में आएगा, लेकिन जो व्यक्तिगत अध्ययन होता है वह तकनीकी प्रक्षेपण में नहीं आता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, संचयी आलेख के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? निगेटिव क्वेश्चन आ गया, संचयी आलेख के बारे में पूछा गया है, ठीक है। चलिए आइए कथन पढ़ लेते हैं। देखिए यह विद्यार्थियों की रुचियों, मूल्यों व क्षमताओं को जानने में सहायक है, बिल्कुल सही बात है। दूसरा है, इसमें विद्यार्थियों को उसके संदर्भ में ना कि समूह के विकास के संदर्भ में देखा जा सकता है, ये गलत लिया तो यह होगा, क्योंकि इसमें यह पूछा कि विद्यार्थी उसके संदर्भ में, विद्यार्थी को उसके संदर्भ में ना कि समूह के विकास के संदर्भ में देखा जाता है, तो ये आपका गलत हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर संचयी आलेख पूछा गया है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, देखिए संगत युग में आपको छांटना है, ठीक है। तीन सौ इकतालीसवां नंबर क्वेश्चन है। अभी तक इसके पहले हमने 300 प्लस क्वेश्चन अटेंड कर लिए हैं। चैनल ज्वाइन कीजिए और प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, प्लेलिस्ट भी उपलब्ध है, सभी के प्लेलिस्ट उपलब्ध है। चैनल ज्वाइन करें, प्लेलिस्ट जो इच्छा पड़े, जो मन, जो भी एक प्लेलिस्ट उठा लीजिए, एक तरफ से स्टडी कर डालिए, ठीक है। तैयारी अपनी हंड्रेड परसेंट प्योर रखिए। तो संगत युग्म आपको बताना है, ये देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं आपके, ठीक है। चलिए आइए फिर देख लेते हैं संयुग, संगत युग्म आपका इसका। आप लोगों को पता हो तो ज़रूर हमें देखिए आंसर कमेंट बॉक्स ज़रूर आप लोग कर सकते हैं। तो पहला दिया गया है आपका कि सफलता हेतु वैकल्पिक तरीकों का चयन करना अप्रत्यक्ष उपाय है। नहीं, ये आपका क्या प्रत्यक्ष उपाय हो जाएगा, तो आपका ये नहीं है। दूसरा देखेंगे, दिव्यांग बालक का कक्षा में प्रथम स्थान प्रत्यक्ष उपाय है, क्या यह प्रत्यक्ष उपाय में आएगा? नहीं आएगा। क्या आएगा प्रत्यक्ष उपाय में? नहीं आएगा, यानी कि ये असंगत आपका है। तीसरा देखिए, अध्यापक पर क्रोध आने पर उसे गिराकर शांत होना, यानी अध्यापक अगर क्रोध आ जाता है तो बच्चे क्या करते हैं, गिराकर शांत हो जाते हैं, तो क्या यह अप्रत्यक्ष उपाय होगा? नहीं होगा, ठीक है। चौथा देखिएगा, लक्ष्य का प्रतिस्थापन करना यह प्रत्यक्ष उपाय है, तो ये बिल्कुल सही बात है। लक्ष्य का क्या प्रतिस्थापित करना ये प्रत्यक्ष उपाय है, ये आपका वाकई में सही कथन दिया हुआ है, सही, ठीक है, सही मिलाप है आपका। अगला प्रश्न देखेंगे, समायोजन की आवश्यकता है, क्यों आवश्यकता है भैया? स्वस्थ जीवन जीने हेतु आवश्यकता है, समाज हेतु उपयोगी है, या स्वयं के समुचित विकास हेतु, ये आपके तीनों हैं। तो चलिए बताइए, समायोजन की आवश्यकता क्यों होती है? समायोजन की आवश्यकता होती है स्वस्थ जीवन हे, जीने हेतु होती है, समाज हेतु उपयोगी होती है, स्वयं के समुचित विकास में होती है, यानी कि उपर्युक्त सभी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको दिखाएंगे, सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको मिलेंगे। मानसिक स्वास्थ्य को अच्छा रखने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा तरीका सही नहीं है? यानी तीन तरीका सही होगा, ये आपका एक आपका तरीका क्या गलत दिया होगा, वो आपको तरीका बताना है कौन सा गलत है, ठीक है। चलिए आइए ऑप्शन पे चलते हैं। तो कुछ नज़दीकी मित्र हो, मानसिक स्वास्थ्य को अच्छा रखने के लिए क्या होना चाहिए? कुछ नज़दीकी मित्र हो, बिल्कुल सही बात है, नज़दीकी मित्र होंगे तो उनसे हम चर्चा कर सकते हैं, ये प्रॉब्लम है, तो उससे क्या होता है, मानसिक तनाव हट सकता है, हट भी जाता है, ठीक है। फिर देखिए, अपनी समस्याएं अपने तक रखें, ये आपका गलत यहाँ पे दिया है, ये तरीका सही नहीं है कि अपनी समस्याएं अपने तक रखें। अपनी समस्याएं अगर आप देखिए, आपको किसी भी सब्जेक्ट में प्रॉब्लम हो, हमसे ज़रूर शेयर करें, ठीक है, विजय सर से शेयर करें, क्योंकि जो भी अगर आप प्रॉब्लम शेयर करेंगे तभी हम उसका सोल्यूशन कर पाएंगे। अगर प्रॉब्लम आप अपने तक रखेंगे तो भैया वो क्या अपनी समस्याएं अपने तक रखेंगे तो फिर उससे निजात आपको नहीं मिलने वाली है, उस समस्या से समाधान नहीं मिलने वाला है, ठीक है। तो यही यहाँ पर भी पूछा गया है। कुछ मनोरंजन की अभिरुचि रखें, बिल्कुल सही बात है, मनोरंजन करना चाहिए। किसी भी विश्वास पात्र व्यक्ति से अपनी समस्याओं की चर्चा करें, बिल्कुल सही बात है, लेकिन ये गलत है आपका कि अपनी समस्याएं अपने तक रखें, ये आपका क्या है, विचार तरीका नहीं है मानसिक स्वास्थ्य को अच्छा रखने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तनाव एवं दबाव की अवस्था में उठ रही अनगिनत इच्छाओं को कल्पना जगत में पूरी करके तनाव मुक्त हो जाना। यानी आजकल देखते हैं तनाव एवं दबाव की अवस्था में उठ रही जो अनगिनत इच्छाएं होती हैं, ठीक है, कल्पना जगत को पूरी करके तनाव मुक्त हो जाना, कल्पना जगत में पूरी करके तनाव मुक्त हो जाना जिस मानसिक मनोरचना के द्वारा होता है वह कौन सी आपकी मानसिक मनोरचना है। ठीक है, मानसिक मनोरचना पूछा गया है तो कौन सी भैया मानसिक मनोरचना है, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका कौन सा होगा, मन तरंग। ठीक है, क्या हो जाएगा, मन तरंग होगा, क्योंकि तनाव एवं दबाव की अवस्था में उठ रही अनगिनत इच्छाएं, इच्छाएं मतलब क्या हो गया, मन तरंग। ठीक है, I hope आप लोग अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। और इस टाइप से क्वेश्चन अगर एग्जाम में आ गए तो आप तो आप फटाफट 10 से या 20 सेकंड में सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, क्वेश्चन देखेंगे, अगला प्रश्न है, व्यक्तित्व मापन की वस व्यक्तिगत जो व्यक्तिनिष्ठ विधि होती है वह कौन सी है। क्या पूछा गया है, व्यक्तित्व मापन की व्यक्तिनिष्ठ विधि कौन सी है। व्यक्ति इतिहास, क्रम निर्धारण मापनी, रोरसा परीक्षण या शब्द साहचर्य परीक्षण। तो व्यक्तित्व मापन की व्यक्तिनिष्ठ निधि कौन सी है आपकी। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, तो आप लोग यहाँ पे कमेंट करेंगे तो क्या हो जाएगा इसका, व्यक्ति व्यक्ति इतिहास हो जाएगा, क्योंकि व्यक्तित्व मापन का व्यक्तिनिष्ठ पूछा गया है। एक तो पहले बात दी, दिया गया व्यक्तित्व मापन भी दे दिया गया और व्यक्तिनिष्ठ निधि पूछा गया, तो क्या हो जाएगा, व्यक्ति का इतिहास यहाँ पे हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एक कर्महीन व <clears throat> एक कर्महीन व असफल अभ्यर्थी का हताश होकर अपनी संपूर्ण जिम्मेदारी किसी अन्य को सौंप देना उदाहरण क्या है। यानी अगर मान लीजिए कर्महीन व्यक्ति है, कुछ करता नहीं है, बैठा रहता है, ऐसा अभ्यर्थी हो, असफल अभ्यर्थी हो, हताश होकर क्या करे, अपनी संपूर्ण जिम्मेदारी किसी आपको किसी दोस्त को सौंप दे, किसी और को सौंप दे, तो वह क्या कहलाएगा, दमन कहलाएगा, कुंठा कहलाएगा, अस्वीकरण कहलाएगा या आश्रित व्यवहार कहलाएगा। तो वह आपका कहलाता है आश्रित व्यवहार। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, फ्रायड के अनुसार किस अवस्था में कम इच्छाएं सापेक्ष रूप में निष्क्रिय रहती है। किसके अनुसार, फ्रायड के अनुसार किस अवस्था में कम इच्छाएं सापेक्ष रूप में निष्क्रिय रहती हैं, तो वह आपकी प्रसुप्ति अवस्था में होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक बालक प्रतिदिन कक्षा से भाग जाता है। एक बालक है, मान लीजिए आप अध्यापक के तौर पर नियुक्त हैं, आपके विद्यालय में स्कूल में एक अच्छा एक ऐसा स्टूडेंट है, बालक है जो प्रतिदिन कक्षा से भाग जाता है, तो वह बालक क्या कहलाएगा, समान कहलाएगा, पिछड़ा कहलाएगा, कुसमायोजित कहलाएगा या आपका विकलांग कहलाएगा। तो कौन सा कहलाएगा, नीचे कमेंट बॉक्स में अपना अपना स्कोर करते जाएं, हर भाई बहन हर शिक्षक बंधु करते जाएं अपना अपना कमेंट, तो तीसरा ऑप्शन सही होगा। अगर बालक प्रतिदिन कक्षा से भाग जाता है कुसमायोजित होगा। ठीक है, वह कौन सा बालक होगा, कुसमयोजित होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, स्वयं की भावनाओं एवं विचारों को बिना परिणाम सोचे व्यक्त करने वाला है, यानी जो आपके स्वयं की भावना एवं विचार को बिना परिणाम सोचे आप व्यक्त कर देते हैं, करने वाला है, वह क्या होता है? मनोविकृति होता है, स्नायु दुर्बल होता है, विक्षिप्त होता है, चक्र विक्षिप्त होता है, तो वह आपका क्या है? चक्र विक्षिप्त होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एस सी टी को विकसित किया, आपका जो एस सी टी होता है, एस सी टी को विकसित किसने किया था? तो भैया किसने किया था? पाइन एवं टेंडलर ने किया था। अब बात करेंगे आपके व्यक्तिगत भिन्नताएं, अधिगमकर्ता, समायोजन एवं विविध का। क्वेश्चन आ चुका है स्क्रीन के सामने कि व्यक्तिगत भेद में हम पाते हैं, जो आपका व्यक्तिगत भेद होता है उसमें हम क्या पाते हैं? विचलनशीलता, प्रतिमानता, एक व दो दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो व्यक्तिगत जो भेद होते हैं हम वहाँ पर क्या पाते हैं? आपके विचलनशीलता भी पाते हैं और प्रतिमानता भी पाते हैं, यानी कि दोनों सही हो जाएंगे, तीसरा ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न है कि व्यक्तिगत भेद पाए जाते हैं बुद्धि स्तर में, अभिवृत्ति में, गतिवाही योग्यता में या आपके उपरोक्त सभी में। तो भैया व्यक्तिगत भेद किस में पाए जाते हैं? चलिए कमेंट करिए इसका सभी लोग। देखिए बुद्धि स्तर में भी होता है, अभिवृत्ति में भी होता है, गतिवाही योग्यता में भी होता है, यानी कि उपरोक्त सभी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, व्यक्तिगत भिन्नता का या के लक्षण स्रोत की विशेषताएं हैं। अगर व्यक्तिगत भिन्नता या उसके लक्षण हैं तो स्रोत की विशेषताएं क्या होगी, ठीक है। यहाँ पे कूट भाषा दिया गया है और अब आप अब आपको यहाँ पे बताना है कि कौन कौन सा आपका यहाँ पे कूट भाषा सही होगा, ठीक है। तो कौन सा कूट भाषा भैया सही है? व्यक्तिगत भिन्नता या के लक्षण स्रोत की विशेषताएं कौन कौन सी है? चलिए सभी लोग कमेंट करके बताइए इसका आंसर क्या होगा। देखिए व्यक्तिगत भिन्नता के लक्षण स्रोत विशेषताएं पूछा गया तो विकास की दर भी होगा, शील गुण भी होगा, वंशक्रम भी होगा, अधिगम क्षमता भी होगा, लिंग भेद भी होगा और वातावरण भी होगा, यानी कि फोर्थ ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, अगला प्रश्न आ चुका है स्क्रीन के सामने कि एक अध्यापक किसी भी समूह में समुदाय आधारित व्यक्तिगत विभिन्नताओं को समझ सकता है। मान लीजिए एक अध्यापक के तौर पर हैं आप, किसी भी समूह में समुदाय आधारित व्यक्तिगत विभिन्नताओं को समझ सकते हैं। क्या होगा राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर होगा भाषा एवं अभिव्यक्ति के आधार पर। आप किस आधार पर समझ सकते हैं? भाषा एवं अभिव्यक्ति के आधार पर। अगला प्रश्न है कि व्यक्तिगत भिन्नता के प्रकार को ये गुण समूह व्यक्ति नहीं करता। कौन सा आपका गुण है, समूह है जो गुण व्यक्ति नहीं व्यक्त करता है व्यक्तिगत भिन्नता के, ठीक है। तो कौन सा भैया बताइए कौन सा गुण समूह व्यक्त नहीं करता है? देखिए शारीरिक समानता करेगा, मानसिक समानता, सामाजिक करेगा, लेकिन संवेगात्मक समानता आपका नहीं करेगा, ठीक है। तो I hope आप लोग क्वेश्चन सभी समझ पा रहे हैं। चलिए तीन चार क्वेश्चन और बचे, देखिए मैं बता देता हूँ।
अभी हमने यहाँ पे एक आपसे बताया कि जो संवेगात्मक समानता होती है वह नहीं होती है, लेकिन ये अभी ऑप्शन दिए नहीं थे, ये आपके दिया था, लेकिन नीचे आपके कूट भाषा भी दी गई है, ठीक है। तो कूट भाषा में आपको बताना है कि गुण समूह व्यक्ति नहीं करता। देखिए ना आपका शारीरिक समानता ही व्यक्ति करता, देखिए व्यक्तिगत भिन्नता की बात की गई है, वैयक्तिक, ठीक है। तो वैयक्तिक भिन्नता में पूछा गया ना शारीरिक समानता होती है, ना मानसिक होता है, ना सामाजिक होता है, ना संवेगात्मक होता है, ठीक है। तो कौन सा कूट भाषा होगा? फोर्थ ऑप्शन आपका ना, first second third fourth. Next question यहाँ पे देखिएगा, व्यक्तिगत भिन्नताओं को ध्यान में रखते हुए विद्यार्थियों के शिक्षण के लिए प्रयोजना के निर्माता थे, यानी व्यक्तिगत भिन्नताओं को ध्यान में रखते हुए विद्यार्थियों के शिक्षण के लिए प्रयोजना जो प्रोजेक्ट मेथड होता है उसके निर्माता कौन है? तो प्रोजेक्ट मेथड के निर्माता कौन है भैया? तो आपके किलपैट्रिक है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, मोस्ट important quetion है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला प्रश्न और भी मोस्ट है कि दो बालकों, दो बालक है आपके, एक का बालक है एक खा बालक है, किस प्रकार का व्यवहार उनमें भेद को प्रदर्शित नहीं करता है? यानी कि ऑप्शन जो दिए रहेंगे उनमें से आपको बताना है ऐसा कौन सा जो व्यवहार है, ठीक है, उनमें आपस में कि भेद प्रदर्शित ना हो, ठीक है। चलिए आइए पढ़ते हैं। स्वयं को चोट लगने पर का रोता है जबकि खा ऐसी परिस्थिति में शांत रहता है। तो देखिए दोनों सेम नहीं हो रहे हैं, क्वेश्चन तो यही पूछा गया ना, व्यवहार क्या है, भेद, भेद ना होना चाहिए किसी में, तो इसमें भेद हो रहा है तो आपका पहला नहीं होगा। फिर दूसरा देखते हैं, किसी रोते हुए शिशु को देखकर का अपनी चॉकलेट उसे दे देता है जबकि खा उसे नज़रअंदाज कर देता है। देखिए दे देता है लेकिन खा आपका नज़रअंदाज कर रहा है, लेकिन ये भी आपका भेद हो रहा है यहाँ पर, तो दूसरा भी सही नहीं होगा, ठीक है। तीसरा देखते हैं, का को गणित में रुचि है जबकि खा को कला में, तो यहाँ भी आपका भेद सही नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए चौथा देखिए, का खा से अधिक लंबा है जबकि का खा से मोटा है। क्या दिया है? का खा से अधिक लंबा है जबकि खा खा से अधिक मोटा है। तो भैया क्वेश्चन क्या पूछा गया था? क्वेश्चन पूछा गया था व्यवहार में, ठीक है, किस प्रकार का व्यवहार। देखिए यहाँ पे मोटे पतले का व्यवहार ना होगा तो आपका चौथा ऑप्शन सही होगा, क्योंकि यहाँ पर व्यवहार की चर्चा ही नहीं की गई है, लंबे और मोटे की चर्चा की गई है, तो यहाँ पर दोनों समान हो गए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देख लेते हैं। अगला प्रश्न आपका दिया हुआ है कि प्रजातिगत विभिन्नताओं को समझने में निम्न में क्या मददगार साबित नहीं होता है। जो प्रजा, जो, ठीक है, जो प्रजातिगत विभिन्नताएं होती हैं उनको समझने में निम्न में से क्या मददगार साबित नहीं होगा, ठीक है। कौन सा आपका ऑप्शन होगा जो मददगार साबित नहीं होगा, बाकी होंगे, ठीक है। देखिए मूल व्यवस्था होती है शाब्दिक व अशाब्दिक संप्रेषण, अधिक की प्रक्रियाएं व भिन्नताएं, बुद्धि व्यवस्थाएं हो गए, लेकिन बुद्धि आपका यहाँ पर नहीं होता है, ठीक है। क्वेश्चन क्या पूछा गया था, प्रजातिगत विभिन्नताओं को समझने के लिए उनमें से क्या मददगार साबित नहीं होता, बुद्धि जो है आपका मददगार साबित नहीं होता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मोस्ट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिएगा इसे। व्यक्तिगत भिन्नता के कारक होते हैं, बहुत अच्छा प्रश्न है। जो व्यक्तिगत भिन्नता होते हैं उनके कारक कौन से होते हैं? सामाजिक आर्थिक होते हैं, संवेगात्मक व्यक्तिगत होते हैं, वह या वंशागत या वातावरणीय होते हैं। देखिए व्यक्तिगत भिन्नता की बात की गई है तो वह वंशागत या कि वातावरण में होगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न दिया कि वैयक्तिक भिन्नता का कारण नहीं है, निगेटिव क्वेश्चन दिया गया है। तो वैयक्तिक भिन्नता का कारण कौन सा नहीं है? वंशानुक्रम, वातावरण, साक्षरता, आर्थिक समानता। तो ये आपके लिए होमवर्क है दोस्तों, ठीक है। इसका आपको आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है क्या आएगा, और इसका आंसर होगा हम नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को बताएंगे, ठीक है। तो बढ़िया प्रिपरेशन करिए, प्रिपरेशन करिए और अपना टारगेट थर्टी आउट ऑफ थर्टी में से कितना पार है अपना स्कोर कार्ड जरूर यहाँ पे करिए। और हमारा टारगेट है वन ट्वेंटी प्लस का स्कोर हर भाई बहन के लिए क्रॉस करवाना, तहाँ जहाँ उनका सिलेक्शन हो सके, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। चैनल में नए आए तो चैनल को ज्वाइन करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। तो तैयारी में लगे रहिए और प्रैक्टिस सेट अटेंड करिए, साथ ही साथ मैथ की क्लास होगी तो उसको ज़रूर अटेंड करें। जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। धन्यवाद साथियों।